मैं डॉक्टर सुपरज सक्सेना, सीनियर सर्जन नीलकंड हॉस्पिल गुर्ण गुर्ण वाउ में पिछले 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ मैं आज आपको बाबसीर के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूँ बाबसीर ऐसी बिमारी है जो हर दूसरे आदमी को है लेकिन हम लोग उसको समय पर पैचान नहीं पाते इसलिए हम उसका बाद में नुगत्ते रहते हैं अगर हम बाबसीर को समय पर ध्यान दे लें और समय पर इसको बचान लें तो कम से कम इसके complications इसके जो नुकसान होते हैं बाद में उससे बच सकते हैं पहले हम बबसीर को समझने ही समझते हैं कि बबसीर होती कैसे है और कहां पर होती है इसको समझने के लिए मैं एक छोटा सा diagram आपके सामने दिखा रहा हूँ यह एक Latin का रास्ता है जिसमें आपको उपर एक rectum नाम की चीज़ दिख रही है rectum और नीचे anal canal rectum में बबसीर होता है और नीचे anal canal में वो बढ़के आ जाता है बबसीर क्या है एक खून का गुच्छा है अगर उस खून के गुच्छे में अगर खून इखटा हो जाएगा तो वो बबसीर बन जाएगा अब बबसीर कैसे बढ़ती है यह मैं आपको बताता हूँ यह खून की नसे जो आपको दिख रही है इसमें खून का दवाब आता है जब इसमें खून का दवाब ज्यादा आ जाता है जिसको हम वीनस प्रेशर बोलते हैं तब ये खून की नसे में खून इखटा होना शुरू हो जाता है, एक दिन में कुछ नहीं होता, दीरे-दीरे करके इसमें खून का जवाब बढ़ता जाता है, और खून इखटा होना शुरू हो जाता है, दीरे दिकर के ये नसे फूलने लगती हैं, और फूली हुई नसों को हम बबसीर बोलते हैं दूसर तरीका होता है बबसीर बनने का जब हमारी मास पेशियां कमजोर पढ़ जाती है जो खून की नसे हैं वो एक मास पेशियां कमजोर हो जाएंगी तो खून की नसे नीचे लटकने लगेंगी नीचे खिसक के नीचे आ जाएंगी जिसको हम बबसीर भोलेंगे तीसर तरीका होता है कि हमारे जब हम जोर लगाते हैं। जब हमारे नीचे का स्पिंटर जिसको बोलते हैं in वो कम जोर बाहर वाली में आपको एक खून का गुच्छा दिखाई देगा जो चमड़ी से कवर्ड होगा और वो एक गांट सी दिखती है जो बहुत दर्द करती है उसको एक्सटनल हम्रोइट बोलते हैं और जो एक अंदर से मस्से निकल के बाहर आते हैं जब हम दवाब लगाते हैं ज जब हम टॉलेट सी पर बहुत देर तक बैठते हैं तब लेटरिंग निकलती है तो समझ दीजिए आपको कोई दिक्कत शुरू होना हो गई है दूसरा है कि अगर हमें कभी ब्लेडिंग आती है लेटरिंग रास्ते तो समझे बबसीर बनना शुरू हो गई है या कबजी रह बाहर देखेगा आपको अगर खून का लोग थड़ा बाहर दिखता है समझे कुछ न कुछ गरबढ है बबसीर होने के चांस है इन सब कंडिशन में बेटर होगा आप डॉक्टर से सलह लें ताकि यह पता चल जाए समय पे कि आपका बबसीर कितनी स्टेच पे है अब एक ब बबसीर आगे बढ़ना रोख जाएगा इससे क्या फाइदा होता है जब हम पानी पीते हैं तो हमारा जो मुशन होता है जो मल होता है वह पतला होना शुरू हो जाता है वह सकत नहीं होता जिसे हम कॉंस्टिफेशन बोलते हैं दूसर तरीका है जितना हम हारी सबजियां खा यंगे फल खाएंगे हमारा बवसीर बनना रोख जाएगा क्योंकि हमें Fiverr होता है Fiverr का मतलब रेशा जितना रेशा हम खाएगे उतना हमारा मल पतला हो जाएगा और हमारा को बवसीर बढ़ने से रोख जाएगा दूसरा जितना आप अगर आप नॉन वेज खाते हैं, मीट मचली खाते हैं तो उसको कम कर दीजेए क्योंकि अगर आप मीट मचली खाएंगे तो इससे बढ़ती चली जाएंगे एलकोहल है दारू है सिगरेट है जितना आप कम करते चले जाएंगे उतना आपको वबसीर बढ़ने से रूख जाएगे जो वबसीर इनिशल स्टेजिस की होते जैसे ग्रेट वन जिसे बोलते हैं हम लोग जो शुरू के स्टेज में आती है उसको आप आराम से नजात पा सकते लेकिन अगर यही बढ़ गई तो आपको दवाईयों का सहरा लेना पड़ जाता है और अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो हो सकता आपको आपको आपरेशन की भी नौबाद आच है खाने के लिए आप कम से कम आटा जो इसमाल करते हैं उसमें फाइबर होना चाह करेंगे जितना हम walking करेंगे जितना हम swimming वगर exercise करेंगे हमारी मासपेशियां tight हो जाएगे जितना हम ठाइट रखेंगे muscles को अपने उतना हमारे को बबसीर आगे बढ़ने से ब्रूग जाएगा और बहुत सी चीजह जैसे जिसको आप आववाइड कर सकते हं लेट-night food है फास फूड है जिसे हम फीजा, बर्गर अगर हम रोज खाते हैं इन सब को अवाइड करना चाहिए मिर्च मसाले कम से कम खाने चाहिए और ये था बबसीर से को जड़ से खतम करने का तरीका इसके बारे में अगर आपको कोई और जानकरी लेनी है या इसके बारे में और डेटेल में पता करना है तो आप दिखाई हुए नंबर पे आप कॉल करिये और डॉक्टर से सलहा लीजे धन्याओ